नमस्कार दोस्तों, मैं संजय डाबरा आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत करता हूं DABRA CLASSES के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। प्यारे विद्यार्थियों, आपको पता होगा कि हम NCERT के 1000 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो कि वन लाइनर कम समय में ज्यादा क्वेश्चंस का लगातार हम प्रयास कर रहे हैं। और दोस्तों ये रिवीजन का बहुत बड़ा रामबाण होगा कि आप 10 से 15 मिनट के अंदर एक घंटे की चीज को कवर कर रहे हो, ये मेरी गारंटी है। तो प्यारे विद्यार्थियों, अगर वीडियो अच्छी चल रही हो, लग रही हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। आज की क्लास में हम एक नए टॉपिक पर चर्चा करेंगे और उसके भी 15-20 क्वेश्चंस निकालने की कोशिश करेंगे। आज का जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा HEMOGLOBIN. दोस्तों HEMOGLOBIN से जुड़े हुए जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं मैं उनको एक-एक करके आपको नोट कराने जा रहा हूं। तो प्यारे विद्यार्थियों, आज का पहला क्वेश्चन जो होगा कि HEMOGLOBIN, HEMOGLOBIN किसमें पाया जाता है? HEMOGLOBIN किसमें पाया जाता है? तो प्यारे विद्यार्थियों, मुझे पता है आप जवाब दे रहे हो कि गुरुजी HEMOGLOBIN तो हमने तो ऐसे सुना है कि खून में पाया जाता है। यस दोस्तों, सबको पता है कि HEMOGLOBIN ब्लड में पाया जाता है, लेकिन ब्लड के भी कौन से भाग में पाया जाता है? RBC में पाया जाता है। HEMOGLOBIN किसमें पाया जाता है? RBC के अंदर पाया जाता है। ब्लड तो सबको ही पता है कि भैया खून में HEMOGLOBIN होता है, लेकिन ब्लड के भी कौन से भाग में होता है? RBC वाले भाग में होता है। प्यारे विद्यार्थियों, इसके बाद क्वेश्चन नंबर दूसरा, HEMOGLOBIN में कौन सा वर्णक पाया जाता है? प्यारे विद्यार्थियों, आपको मैं बता देता हूं कि HEMOGLOBIN में कौन सा वर्णक पाया जाता है? पिगमेंट। HEMOGLOBIN में कौन सा वर्णक पाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर इसके नाम से ही निकाल लो। HEMOGLOBIN में प्यारे विद्यार्थियों, HEMOGLOBIN में 5% मात्रा में हीम वर्णक पाया जाता है। हीम वर्णक पाया जाता है। HEMOGLOBIN में नाम से ही पता चल रहा है हीम, तो HEMOGLOBIN में 5% मात्रा में हीम वर्णक पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर तीसरा, HEMOGLOBIN में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? HEMOGLOBIN में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? HEMOGLOBIN में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है प्यारे विद्यार्थियों? अच्छा क्वेश्चन है।
HEMOGLOBIN में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? पाई जाती है, पाई जाती है, कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? तो प्यारे विद्यार्थियों, HEMOGLOBIN में पिचानवे परसेंट मात्रा में, HEMOGLOBIN में पिचानवे परसेंट मात्रा में ग्लोबिन नामक प्रोटीन पाई जाती है, ग्लोबिन नामक प्रोटीन पाई जाती है। HEMOGLOBIN में ग्लोबिन नामक प्रोटीन पाई जाती है। तभी तो HEMOGLOBIN दो चीजों से मिलकर बना, हीम वर्णक है, ग्लोबिन उसमें प्रोटीन है। क्वेश्चन नंबर चार, प्यारे विद्यार्थियों, ये जो हीम वर्णक है, हीम वर्णक में, हीम वर्णक में या हम बोल सकते हैं HEMOGLOBIN में, दोनों एक ही बात है। हीम वर्णक में या HEMOGLOBIN में, HEMOGLOBIN में कौन सी धातु पाई जाती है? कौन सी धातु पाई जाती है? HEMOGLOBIN में कौन सी धातु पाई जाती है? अच्छा क्वेश्चन है, कौन सी धातु पाई जाती है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा फेरस। फेरस। दोस्तों Fe प्लस टू को, Fe प्लस टू को फेरस कहा जाता है। Fe प्लस टू को क्या कहा जाता है? फेरस कहा जाता है। गलती मत कर देना। क्वेश्चन नंबर पांचवा, अगर ऑप्शन में Fe प्लस थ्री आ जाए तो ये फेरस नहीं है, ये फेरिक है। वो फेरस है, वो फेरस है, ये फेरिक है। ध्यान रखना, Fe प्लस टू पाया जाता है, Fe प्लस थ्री जो है वो फेरिक होता है, फेरिक। वो फेरस है, ये फेरिक है, ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर छह, प्यारे विद्यार्थियों, ब्लड का लाल रंग, ब्लड का लाल रंग, दोस्तों आपको पता होगा ब्लड का जो लाल रंग है वो HEMOGLOBIN की वजह से ही होता है। ब्लड का लाल रंग जो है वो HEMOGLOBIN की वजह से ही होता है, HEMOGLOBIN की वजह से होता है। लेकिन अगर ऑप्शन में HEMOGLOBIN नहीं हो तो ऑप्शन में होगा फेरस की वजह से, फेरस की वजह से, फेरस की वजह से। अरे भाई, HEMOGLOBIN में ही तो फेरस है, Fe प्लस टू धातु पाई जाती है। तो ब्लड का जो लाल रंग है, अगर ऑप्शन में RBC हो तो RBC, नंबर दो और अच्छा आंसर HEMOGLOBIN, और अच्छा आंसर फेरस। तो जैसा उत्तर ऐसा ही उसका क्वेश्चन होना चाहिए। तो वो पूछेगा, एक देगा ऑप्शन में, सब नहीं मिलते। अगर वो पूछेगा कि ब्लड का लाल रंग किस धातु की वजह से होता है, तो धातु का नाम पूछे तो फेरस बता देना। यह है ब्लड का लाल रंग। इसके बाद में सातवें नंबर का क्वेश्चन, अगर वो आपसे पूछे कि HEMOGLOBIN क्या है, तो प्यारे विद्यार्थियों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होता है, ये दो उत्तर आते हैं इसके। नंबर एक, HEMOGLOBIN एक प्रकार की प्रोटीन भी होती है, और एक और आंसर होता, HEMOGLOBIN एक प्रकार का श्वसन वर्णक भी माना गया है। HEMOGLOBIN एक प्रकार का श्वसन वर्णक होता है। दोनों ही उत्तर सही है, सौ सौ परसेंट सही है, लेकिन ऑप्शन में कोई एक ही चीज मिलेगी। HEMOGLOBIN एक प्रकार की प्रोटीन भी है और ये एक प्रकार का श्वसन वर्णक भी होता है। इसके बाद में प्यारे विद्यार्थियों आपसे पूछा जा रहा है HEMOGLOBIN का रंग कैसा होता है। अगर HEMOGLOBIN के रंग की बात करूं तो HEMOGLOBIN का रंग लाल नहीं दोस्तों, लाल क्यों बता रहे हो, HEMOGLOBIN का कलर कैसा होता है, बैंगनी होता है। HEMOGLOBIN का जो कलर होता है वो कैसा होता है, बैंगनी। पुरुषों में HEMOGLOBIN की मात्रा, पुरुषों में HEMOGLOBIN की मात्रा, पुरुषों में HEMOGLOBIN की मात्रा आया हुआ क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीट हो चुका है। पुरुषों में HEMOGLOBIN की जो मात्रा होती है वो 14 से 16 ग्राम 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 प्रति 100 एमएल होती है प्यारे विद्यार्थियों। अगला क्वेश्चन नंबर दसवां, महिलाओं में HEMOGLOBIN की मात्रा, महिलाओं में HEMOGLOBIN की मात्रा, महिलाओं में HEMOGLOBIN की जो मात्रा होती है, महिलाओं में HEMOGLOBIN की मात्रा वो है 12 से 14 ग्राम प्रति 100 एमएल, प्रति 100 एमएल। चलिए एक क्वेश्चन 11वां नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूं, आप इसका जवाब दोगे। नवजात शिशु में, नवजात शिशु में HEMOGLOBIN की मात्रा, हर बार एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़ रहा हूं। नवजात शिशु में HEMOGLOBIN की मात्रा, HEMOGLOBIN की मात्रा, नवजात शिशु में HEMOGLOBIN की मात्रा, ये क्वेश्चन आपके लिए छोड़ रहा हूं। पिछली क्लास में एक क्वेश्चन छोड़ा था कि कुत्ते की RBC का जीवन काल कितने दिन का होता है। आप में से कितने विद्यार्थियों ने कमेंट किया है कुत्ते की RBC का जीवन काल लगभग 124 दिन का होता है। कुत्ते की RBC का जीवन काल लगभग 124 दिन का होता है। और इस बार एक क्वेश्चन फिर आपके लिए छोड़ रहा हूं, नवजात शिशु में HEMOGLOBIN की मात्रा कितनी होती है? क्वेश्चन नंबर 12। प्यारे विद्यार्थियों आराम से पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको विज्ञान और पढ़नी है तो आपको प्ले स्टोर से DABRA CLASSES JAIPUR application download करना पड़ेगा। प्ले स्टोर से DABRA CLASSES JAIPUR application download करिए। हर वीडियो के नीचे उसका लिंक हम आपको दे रहे हैं, तो आप वहां से लिंक से क्लिक करके डायरेक्ट एप्लीकेशन पे जा सकते हो। भारी छूट के साथ हम विज्ञान आपको पढ़ा रहे हैं, ना मात्र की फीस आपसे हम ले रहे हैं, तो आप उस बैच के साथ में जुड़ सकते हैं। चलिए HEMOGLOBIN के ऊपर और हम बात करते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, जवाब यह है कि HEMOGLOBIN करता क्या है, HEMOGLOBIN का काम क्या है। भैया HEMOGLOBIN का जो मेन काम है वो है ऑक्सीजन का परिवहन करना, ऑक्सीजन का परिवहन करना, HEMOGLOBIN का जो मेन काम है वो है ऑक्सीजन का परिवहन करना, ऑक्सीजन का परिवहन करना। एक अगला क्वेश्चन है, एक HEMOGLOBIN का अणु, एक HEMOGLOBIN का अणु अपने साथ, एक HEMOGLOBIN का अणु अपने साथ कितने ऑक्सीजन के अणुओं को, अपने साथ कितने ऑक्सीजन के अणुओं को, कितने, कितने ऑक्सीजन के अणुओं को जोड़कर लेकर जाता है, कितने ऑक्सीजन के अणुओं को जोड़कर लेकर जाता है, जोड़कर लेकर जाता है। प्यारे विद्यार्थियों, हमारे फेफड़ों में जो ऑक्सीजन भरी होती है, तो एक HEMOGLOBIN का अणु चार ऑक्सीजन के अणुओं को जोड़कर लेकर जाता है, चार ऑक्सीजन के अणुओं को जोड़कर लेकर जाता है। एक HEMOGLOBIN का अणु चार ऑक्सीजन के अणुओं को जोड़कर लेकर जाता है। प्यारे विद्यार्थियों, क्वेश्चन नंबर चौदह, दोस्तों नीला ब्लड किसमें पाया जाता है? नीला ब्लड किसमें पाया जाता है? मेनली जो नीला ब्लड होता है वो आर्थ्रोपोडा व मोलस्का संघ के जीवों में पाया जाता है। आर्थ्रोपोडा व मोलस्का संघ के जीवों में पाया जाता है। नीला ब्लड किसमें बहता है? आर्थ्रोपोडा व मोलस्का संघ के प्राणियों में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, आर्थ्रोपोडा में कौन से जीवों को रखा गया है? आर्थ्रोपोडा में, आर्थ्रोपोडा संघ में कौन से जीवों को रखा गया है? कौन से जीवों को रखा गया है? कौन से जीवों को रखा गया है? आर्थ्रोपोडा संघ में कौन से जीवों को रखा गया है? मेनली सही जवाब होगा कीटों को। किसको रखा गया है? कीटों को। प्यारे विद्यार्थियों, ये कीटों का संघ माना गया है। आर्थ्रोपोडा जो संघ है वो कीटों का संघ है। चलिए, जंतु जगत का, जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ, जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ कौन सा है? तो जंतु जगत का सबसे बड़ा जो संघ है, ग्रुप जो है, वो आर्थ्रोपोडा ही है। जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ कौन है? आर्थ्रोपोडा संघ ही है। सत्रहवें नंबर पर प्यारे विद्यार्थियों, मोलस्का में, मोलस्का संघ में कौन कौन से जीव आते हैं? बहुत कुछ समझ में आएगा। मोलस्का संघ में कौन कौन से जीव आते हैं प्यारे विद्यार्थियों? तो मोलस्का संघ में आते हैं सीप है, घोंघा है, ऑक्टोपस है। प्यारे विद्यार्थियों, सीप, घोंघा, ऑक्टोपस ये जलीय जीव है।
ए मोलस्का संघ के प्राणी है और इनमें ब्लड का कलर कैसा चलता है? नीला। चलिए अठारहवें नंबर का क्वेश्चन है प्यारे विद्यार्थियों, डेवल फिश, डेवल फिश के नाम से किसे जाना जाता है? तो डेवल फिश जो है वो ऑक्टोपस को ही कहा जाता है, ऑक्टोपस को ही कहा जाता है प्यारे विद्यार्थियों। ऑक्टोपस, इसमें आठ भुजा होती है। क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां, ऑक्टोपस में कितनी भुजाएँ होती है? आया हुआ क्वेश्चन है। ऑक्टोपस में भुजा कितनी होती है? ऑक्टोपस में भुजा कितनी होती है? ऑक्टोपस में ऐसा दिखता है ऑक्टोपस, तो इसमें आठ भुजा पाई जाती है प्यारे विद्यार्थियों। ऑक्टोपस में कितनी भुजाएँ पाई जाती है? आठ भुजा। तो आर्थ्रोपोडा और मोलस्का संघ के प्राणियों में ब्लड का कलर कैसा होता है? नीला होता है। और क्वेश्चन नंबर बीसवां, नीला ब्लड किस धातु की वजह से होता है? नीला ब्लड, नीला जो ब्लड होता है किस धातु की वजह से होता है? लाल जो है, लाल ब्लड तो Fe plus two की वजह से हुआ है, नीला ब्लड किस धातु की वजह से होता है प्यारे विद्यार्थियों? किस धातु की वजह से नीला ब्लड हो जाता है? नीला ब्लड किस धातु की वजह से होता है? इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा कॉपर धातु की वजह से। कॉपर धातु की वजह से ब्लड का कलर कैसा हो जाता है? इनका नीला ब्लड हो जाता है। इसके बाद में प्यारे विद्यार्थियों, कॉकरोच क्या है? कॉकरोच क्या है? कॉकरोच कीट है। समझो कॉकरोच क्या है, अगर वो पूछे तो कॉकरोच कीट है। कौन से संघ में आता है? आर्थ्रोपोडा संघ में आता है। कॉकरोच आर्थ्रोपोडा संघ में आता है। कॉकरोच का ब्लड का कलर कैसा होता है? कॉकरोच का ब्लड का कलर कैसा होता है? कॉकरोच का ब्लड का रंग कैसा होता है? प्यारे विद्यार्थियों, सर आप ही ने तो बताया था कि कीटों का ब्लड का कलर जो है वो तो नीला होता है। आर्थ्रोपोडा संघ में ब्लड का कलर कैसा होता है? नीला। लेकिन कॉकरोच अपवाद है, इसको तिलचट्टा भी बोलते हैं। और प्यारे विद्यार्थियों, इसमें जो ब्लड होता है वो रंगहीन होता है, रंगहीन होता है। इसका जो ब्लड होता है वो श्वेत होता है। प्यारे विद्यार्थियों, कॉकरोच में ब्लड का कलर कैसा होता है? रंगहीन होता है, श्वेत ब्लड बहता, अपवाद है प्यारे विद्यार्थियों। क्यों? क्योंकि इसमें पिगमेंट या वर्णक नहीं पाया जाता है। तो आज की क्लास के हमारा टारगेट है, कम से कम हम 15 मिनट का टारगेट कर रहे हैं दोस्तों। लगभग 15 मिनट के अंदर 20 से 25 क्वेश्चंस के बीच में आपको लेके जा रहा हूं हर दिन, और अच्छे से वन लाइनर क्वेश्चन कराता जा रहा हूं और मेरा टारगेट है ऐसे एक हज़ार क्वेश्चंस आपको लिखाना। तो प्यारे विद्यार्थियों, आप मेहनत करते चलिए और इस तरह की वीडियो का लगातार आप इसको शेयर करिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो पीडीएफ जो है DABRA CLASSES टेलीग्राम चैनल पर मिल रही है। इसकी पीडीएफ कभी आपको ऐसे रिवीजन करने के लिए बहुत हेल्प करेगी प्यारे विद्यार्थियों। और आप सभी विद्यार्थी आज हमारे DABRA CLASSES JAIPUR पर जो बैच चल रहे हैं उसमें शानदार ऑफर चल रहा है दोस्तों, शानदार ऑफर चल रहा है। आप मैथ और साइंस का एक कंबाइंड बैच है, मैथ और साइंस का एक कंबाइंड बैच है जिसकी फीस जो है प्यारे विद्यार्थियों सेवन डबल नाइन है। लेकिन अगर आज आप वीडियो को देख रहे हो तो इसकी जो फीस है ये मात्र छह सौ रुपए हमने कर रखी है, दो सौ रुपए की छूट है। मैथ और साइंस कंप्लीट बैच है, तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। और बिल्कुल चूकना नहीं है, अब वक्त नहीं है, समय नहीं है, बस जुड़ते चलिए। और साइंस का जो बैच है उसकी फीस टू डबल नाइन महा ऑफर के साथ चल रही है, ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलेगा। तो सभी विद्यार्थियों को बहुत बहुत धन्यवाद। आप वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। भैया वीडियो जो है ना पच्चीस क्वेश्चन कराने का मतलब है वीडियो जो है पंद्रह से बीस मिनट के बीच में जारी है। एक दो मिनट मैं भी खराब करता हूं आपको, कोई बात नहीं, जब दो मिनट खराब करता हूं तो बीस मिनट पढ़ा के भी जाता हूं, ऐसे समझ लीजिए। थैंक यू, धन्यवाद। अगली वीडियो का फिर इंतजार करिए। Thank you.